खलत तिरादे से घर में गुषे संदिग्द व्यक्ति को पकड़कर पुलिस को सोपा जनपर बिजनोर में रात एक अनोखा मामला परकाश में आया है जहां चक्कर रोड परिस्तित आदर्श नगर कॉलोनी में एक व्यक्ति के घर में एक संदिग्द गुष गया और घर में सो रहे बुजरुग पर हमला कर दिया बुजरुग का शोर सुनकर आजपास के लोग मोखे पर पहुँचे और घर में गुषे व्यक्ति को पकड़कर पुलिस को सोप दिया राब जानकारी के अनुसार फूरा मामला जन्पर विजनोर में चक्कर रोड परिस्तित आदर्श नगर कॉलोनी का है जहां पर रहने वाले सिरी राम पुत्र महुआ सिंग के घर में बीती रात लगबग साड़े बारा बजे एक संदिग्द व्यक्ति गलत इरादे से उनके घर के में गेट को कूद कर घर में घुद गया और घर में चिपकर बैठ गया परंतु संदिग्द व्यक्ति की आहट सुनकर उनके पिता सिरी राम की आँख अचानक से खुल गई और पुलदीव कुमार के पिता की आँख खुलती देख संदिग्द व्यक्ति ने उनक पर हमला कर दिया और नसीली दवा लगा रुमाल उनके मुव पर रखने की कोशिश की लेकिन उन्होंने उसका हाथ पकड़कर शोर मचा दिया शोर सुनकर वे और उनकी पत्नी अंजू उनके साथ मोके पर पहुंचे और गटना देखकर शोर मचाया जिसे सुनकर आजपास रह रहे हैं लोग भी मोके पर पहुंचे और संदिक्द वेक्ति को पगड़कर घर में ही बांद दिया गटना की सूचना पर मोके पर पहुंची पुलिस संदिक्द वेक्ति को ठाने में लेकर आ गई और सिरीराम की तहरीर पर फिल्हाल मामले की जांच कर रही है और यह लगाने की कोशिश कर रही है कि वह संदिग किस कारण से उनके घर में गुसा था देखे जन समबाद के लिए निकी रवी की यह रिपोर्ट मैंने उसके घर्टा पकड़ लिया फिर मैंने रॉल मचाई तो महले वाले आ गए सब उन्होंने फिर जो है इसको जो है आज भी फोन करा तो यह सफली चली गई अब मेडिकल करा रहे है तो आपके घर कोई घटना तो नहीं होई आज घटना तो यही होई है जो हमारा गलाद अगर जो मेरी आँट ना खुलती है तो मेरे मार देता है कोई छोडी ओडी तो नहीं होई कोई समान तो नहीं गया समान उमान तो कुछ नहीं गया जो पकड़ा गया तो यह समान के जाता पिए